नमस्कार साथियों, मैं मास्टर vinod sir हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। देखिए साथियों, आज हम एक छोटा सा वीडियो है जो ये पेश कर रहे हैं, ये वैसे बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। साथ ही देखिए, trick के माध्यम से हम आपको कैसे अल्प प्राण और महाप्राण सिखा देते हैं केवल दो तीन मिनट में ही। देखिए साथियों, ये छोटा सा वीडियो है, इसे पूरा जरूर देखें। देखिए साथियों, आपने सुना होगा प्राण वायु के आधार पर व्यंजनों के भेद। इससे पहले साथियों हम घोष अघोष और एक पूरा वीडियो दे चुके हैं वर्णमाला में। तो साथियों हमने इसका सेपरेट वीडियो पेश किया ताकि आपको छोटा और कम मिनटों मिल जाए। तो यह है साथियों प्राण वायु के आधार पर व्यंजन। तो व्यंजन वर्ण बताए गए हैं दो प्रकार के, तो एक होता है अल्प प्राण और दूसरा होता है साथियों महाप्राण। अल्प प्राण और महाप्राण। देखिए साथियों, अब आप देखेंगे अल्प प्राण क्या होता है। अल्प प्राण, अल्प प्राण वे वर्ण होते हैं साथियों जिन्हें यानी जिनका उच्चारण करते समय बहुत कम समय लगता है। सामान्य सी बात है, अल्प माने थोड़ा होता है। अल्प प्राण जिसे बोलने में हमारी प्राण आहुति कम लगती है उसे अल्प प्राण बोलते हैं। देखिए साथियों, पेपर में प्रश्न आता है कि अल्प प्राण में अगर हम प्रश्न पूछें, यानी प्रश्न आ जाता है, तो हम कैसे पहचान पाएंगे कौन सा वर्ण अल्प प्राण है और कौन सा वर्ण महाप्राण है। तो साथियों इसकी हमने बहुत शानदार trick दिया आपको। क्या है साथियों, trick है, और trick के माध्यम से इसे आसानी से हम ध्यान रख सकते हैं। बहुत फनी trick है और आराम से सीख सकते हैं। देखिए साथियों, ये कह रहा है कि व-, प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा और ये रेलेवे, ये सभी वर्ण अल्प प्राण होते हैं। क्या होते हैं साथियों? अल्प प्राण। मैंने आपको बताया था साथियों एक वीडियो में कि जो ये रेलेवे हैं इन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है, बार बार पेपर में आते हैं। तो साथियों सब कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो हम आपको भाषा बोल रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। साथियों काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस के आधार पर हम आपको बता रहे हैं, तो काफ़ी प्रश्न जो आते हैं वो इस तरह ही आते हैं। तो साथियों मैं आपको पहले बता चुका हूँ, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ये पांच जो वर्ग होते हैं ये होते हैं स्पर्श व्यंजनों में। कौन से व्यंजन होते हैं साथियों? स्पर्श व्यंजनों में। और स्पर्श व्यंजनों की संख्या कुल होती है पच्चीस। तो एक तो इन पच्चीस व्यंजनों में से कौन-कौन से वर्ण होते हैं जिन्हें हम पहचान लेंगे trick के माध्यम से, बाकी तो हम पर रटा तो नहीं जाएगा। अगर हम रटने लग जाएं कि भाई ये वर्ण होते हैं, ये वर्ण होते हैं, तो हम रटेंगे कैसे? तो साथियों जो वर्ग है, इस वर्ग का प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, यानी एक तीन पाँच, इसे हम एक सौ पैंतीस कह सकते हैं। तो साथ ही बच क्या गया अब? दूसरा बच गया है और चौथा बच गया है, तो उसको इसके नीचे लिख दो। तो एक सौ पैंतीस बटे चौबीस। हमने आपको घोष और अघोष की trick बताई थी साथियों, आपको पता हो तो। तो अघोष की और घोष की बताई थी तीन सौ पैंतालीस बटे बारह। बताई थी तीन सौ पैंतालीस बटे बारह। ये घोष की और अघोष की साथियों, और ये कौन किसकी अभी जो बात कर रहे थे हम, ये है अल्प प्राण और महाप्राण की। तो साथियों प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा यानी 135, ये तो हो गए अल्प प्राण। इनके साथ में ये र ल व, कौन से? ये, र, ल और व, ये वर्ण भी क्या होते हैं साथियों? अल्प प्राण होते हैं। देखिए साथियों, जो ये वीडियो हम देख रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, छोटे से पलों का वीडियो। साथियों आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। साथियों अब प्रश्न बनता है महाप्राण। महाप्राण कौन से वर्ण होते हैं? यानी जिन वर्णों को बोलते समय अधिक समय लगता है, यानी प्राणवायु यानी महाप्राण कहलाते हैं। जिन वर्णों को बोलते समय अधिक समय लगता है या अधिक प्राणवायु खर्च होती है, वो होता है साथियों महाप्राण। देखिए साथियों जो महाप्राण है इसमें दे रखा है वर्ग का दूसरा और चौथा, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण महाप्राण होंगे। इनके साथ में स, स, स और है, ये भी महाप्राण होते हैं साथियों। अब आपको पता लगा होगा साथियों कौन सा महाप्राण है और कौन सा अल्पप्राण है। तो साथियों अब आपको पता लगा होगा, देखिए आप एक बार पीछे जाइए, पीछे अगर जाएंगे हम तो ये देखेंगे। अब वर्ग, वर्ग का आपने दिया बताया था पहला, तीसरा और पांचवा, ये वर्ण थे एक तीन पाँच यानी एक सौ पैंतीस, ये क्या हो गए अल्पप्राण। अब बचे कौन से दो, तो ये हो जाएंगे दूसरा और चौथा। कौन सा साथियों? दूसरा और चौथा, ये वर्ण हो जाएंगे महाप्राण। तो साथियों इन्हें आसानी से हम पहचान लेंगे, बहुत अच्छी सी trick है। 135 अल्पप्राण और 24 जो है ये महाप्राण होंगे। तो साथियों ये हमारा वीडियो है। अगर आपको साथियों वीडियो पसंद आया हो तो साथियों लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। साथियों आपको जौन से टॉपिक की आवश्यकता है आप कमेंट कर हमें वो टॉपिक मांग सकते हैं, हम आपको वही टॉपिक दे देंगे। साथियों आने वाले जीडी, पटवारी तमाम परीक्षाओं में ये बहुत महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो साथियों आप बने रहिए हमारे लिए अगले टॉपिक के लिए। Thank you, धन्यवाद।